व्रत पर उत्सव अंक में भाद्रपद मास की शुक्ल पक्ष की चतुर्थी, श्री गणेश चतुर्थी। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को मध्यान्ह के समय विघ्न विनायक भगवान गणेश का जन्म हुआ था। अतः ये तिथि मध्य व्यापनी लेनी चाहिए। इस दिन रविवार अथवा मंगलवार हो तो प्रशस्त है। गणेश जी हिंदुओं के प्रथम पूज्य देवता हैं। सनातन धर्म अनुयायी समातों के पंच देवताओं में गणेश जी प्रमुख हैं। हिंदुओं के घर में चाहे जैसी पूजा या क्रियाक्रम हो, सर्वप्रथम श्री गणेश जी का आवाहन और पूजन किया जाता है। शुभ कार्यों में गणेश की स्तुति का अत्यंत महत्व माना गया है। गणेश जी विघ्नों को दूर करने वाले देवता हैं। इनका मुख्य मुख हाथी का, उदर लंबा तथा शेष शरीर मनुष्य के समान है। मोदक इन्हें विशेष प्रिय हैं। बंगाल की दुर्गा पूजा की तरह महाराष्ट्र में गणेश पूजा एक राष्ट्रीय पर्व के रूप में प्रतिष्ठित है। गणेश चतुर्थी के दिन नक्त व्रत का विधान है, अतः भोजन सायंकाल करना चाहिए। तथापि पूजा यथासंभव मध्यान्ह में ही करनी चाहिए, क्योंकि पूजाव्रतेषु सर्वेषु मध्यान्ह व्यापनी तिथि, अर्थात सभी पूजा व्रतों में मध्यान्ह व्यापनी तिथि लेनी चाहिए। भाद्रपद शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को प्रातःकाल स्नान आदि नित्य कर्म से निवृत्त होकर के अपनी शक्ति के अनुसार सोने, चांदी, तांबे, मिट्टी, पीतल अथवा गोबर से गणेश जी की प्रतिमा बनावें या बनी हुई प्रतिमा का पुराणों में वर्णित गणेश जी के गजानन लंबोदर स्वरूप का ध्यान करें और अक्षत पुष्प लेकर के संकल्प करें। हाथ में लिए हुए अक्षत पुष्प इत्यादि गणेश जी के पास छोड़ दें। इसके बाद विघ्नेश्वर का यथाविधि ओम गण गणपते नमः से पूजन करके दक्षिणा के पश्चात आरती करके गणेश जी को नमस्कार करें। एवं गणेश जी की मूर्ति पर सिंदूर चढ़ाएँ। मोदक और दुर्वा की इस पूजा में विशेषता है, अतः पूजा के अवसर पर 21 दुर्वा दल भी रखें तथा उनमें से दो दो दुर्वा इस प्रकार से दस नाम मंत्रों से क्रमशः चढ़ावें। पहला, ओम गणाधिपाय नमः। दूसरा, ओम उमापुत्राय नमः। तीसरा, ओम विघ्नाशानाय नमः। चौथा, ओम विनायकाय नमः। पांचवा, ओम ईशपुत्राय नमः। छठा, ओम सरसिद्धि प्रदाय नमः। सातवां, ओम एकदंताय नमः। आठवां, ओम एभवक्त्राय नमः। नौवां, ओम मूषक वाहनाय नमः। दसवां, ओम कुमार गुरुवे नमः। पश्चात दसों नामों का एक साथ उच्चारण करके अवशिष्ट एक दुब चढ़ाएँ। इसी प्रकार 21 लड्डू भी श्री गणेश जी को पूजा में अवश्य होते हैं। 21 लड्डू का भोग रख करके पाँच लड्डू मूर्ति के पास चढ़ावें और पाँच ब्राह्मण को दे दें। एवं शेष को प्रसाद स्वरूप में स्वयं ले लें तथा परिवार के लोगों में बांट दें। पूजन की ये विधि चतुर्थी के मध्यान्ह में करें। ब्राह्मण भोजन करा करके दक्षिणा दें और स्वयं भोजन करें। पूजन के पश्चात इस मंत्र से वह सब सामग्री ब्राह्मण को निवेदन करें। दानेन अनेन देवेश प्रीतो भव गणेश्वरा, सर्वत्र सरदादेव निर्विघ्नं कुरु सरदा। मान उन्नतिम च राज्यम च पुत्र पौत्रान पर देही में। इस व्रत से मनवांछित कार्य सिद्ध होते हैं, क्योंकि विघ्नहर गणेश जी के प्रसन्न होने पर क्या दुर्लभ है। गणेश जी का ये पूजन बुद्धि विद्या तथा रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति एवं विघ्नों के नाश के लिए किया जाता है। कई व्यक्ति श्री गणेश सहस्त्र नामावली के एक हज़ार नामों से प्रत्येक नाम के उच्चारण के साथ लड्डू अथवा दूरा दल आदि श्री गणेश जी को अर्पित करते हैं। इसे गणपति सहस्त्र अर्चन कहा जाता है।